हेलो स्टूडेंट्स, मैं वैभव अपने channel Nib-N-Nob पे आपका स्वागत करता हूं। ये चैनल टेंथ, इलेवेंथ और ट्वेल्थ क्लास के मैथ्स सब्जेक्ट के लिए डेडिकेटेड है। अगर आपको मेरा काम पसंद आए तो प्लीज़ वीडियोस को शेयर कीजिए, क्योंकि मेरा मोटो ही है Quality Education Sabka Adhikar। और अगर आप पूरा सिलेबस कवर करना चाहते हैं तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके प्लेलिस्ट में जाके चैप्टर वाइज, क्लास वाइज सारे वीडियोस की प्लेलिस्ट चेक कर सकते हैं। और अब तो आप Nib-N-Nob को इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं। तो चलिए आज का लेक्चर शुरू करें।
स्टूडेंट्स, प्रोबेबिलिटी एक्सरसाइज हमने शुरू की थी पहली 13.1 और पहले पांच क्वेश्चन हमने कर लिए थे। और मैं फिर याद करा दूं कि ये पूरी एक्सरसाइज किस पर आधारित है, कंडीशनल प्रोबेबिलिटी पे। कंडीशनल प्रोबेबिलिटी यानी एक इवेंट हो चुका है और फिर हमने दूसरे इवेंट के होने के चांसेस देखने हैं। तो क्वेश्चन नंबर 6 है determine P of E upon F, यानी कि probability of E when F has happened. तो रैंडम एक्सपेरिमेंट क्या है, 3 कॉइन्स आर टॉस्ड और ई और एफ इवेंट्स डिफाइन किए हुए हैं। पार्ट 1 है E is head on third toss, F heads on first two tosses. तो हम Solution कैसे स्टार्ट करेंगे इसका, देखो हमने सबसे पहले रैंडम एक्सपेरिमेंट लिखना है। सारे पार्ट्स के लिए रैंडम एक्सपेरिमेंट एक ही है। तो random experiment, 3 coins are tossed, ये हमारा रैंडम एक्सपेरिमेंट है। फिर सैंपल स्पेस क्या बनेगी इसकी, sample space comma S is equal to, तो हम जानते हैं कि 3 कॉइन्स जब टॉस करते हैं तो सैंपल स्पेस कैसे बनती है, H H H T H H, sorry H T H, फिर एच एच टी, उसके बाद दो tails T T H T H T H T T और फिर 3 टेल्स टी टी टी। देखो ये 8 आउटकम्स हो गए, 1 2 3 4 5 6 7 8। तो ये हमारी सैंपल स्पेस है। जितने भी इवेंट्स डिफाइन होंगे वो इसी सैंपल स्पेस के बीच में ही होंगे। तो अब फर्स्ट पार्ट, फर्स्ट पार्ट में ई क्या दिया हुआ है, देखो ई है head on third toss, head on third toss, और एफ क्या दिया हुआ है, heads on first two tosses. तो इसका मतलब क्या हो गया, ई इवेंट को हम डिफाइन करते हैं head on third toss. Third toss पे हेड कहां आ रहा है, एक तो पहले आउटकम में आ रहा है एच एच एच, क्योंकि हमने सिर्फ देखना है थर्ड पे हेड होना चाहिए बस। उसके बाद थर्ड पे आ रहा है टी एच एच पे, फिर एच टी एच पे भी थर्ड टॉस पे हेड है, उसके बाद यहां पे टी टी एच पे भी थर्ड टॉस पे हेड है और उसके बाद नहीं है। तो ये हमारा हो गया ई इवेंट डिफाइन। उसके बाद एफ, एफ क्या है, हेड्स ऑन, ऑन लिखना था मैंने, रह गया मुझसे, heads on first two tosses. First two tosses पे हमारे पास हेड दिखना चाहिए, तो फर्स्ट टू एच होने चाहिए। तो फर्स्ट टू एच यहां नहीं है, यहां नहीं है, यहां है फर्स्ट टू हेड, उसके बाद फर्स्ट टू हेड हैं ही नहीं। तो ये हमारे पास आ गए जो दोनों इवेंट्स हैं। अब इसमें क्योंकि P of E upon F निकालना है हमने ये, तो इनका इंटरसेक्शन भी चाहिए हमको। तो ई इंटरसेक्शन एफ दोनों में कॉमन, यानी कि ई और एफ इकट्ठे कब होंगे, तो कॉमन तो ये एक ही एलिमेंट दिखाई दे रहा है हमको, क्योंकि एच एच टी इसमें है ही नहीं, तो एच एच एच। तो जब ये तीनों इवेंट्स हमने डिफाइन कर दिए तो अब हम इनकी प्रोबेबिलिटी भी फाइंड आउट कर सकते हैं, which implies P of E is equal to, देखो कितने फेवरेबल आउटकम्स हैं इसमें, 1 2 3 4, 4 अपॉन, और टोटल आउटकम्स कितने हैं, 8, is equal to 1 upon 2, comma P of F, P of F, F में कितने फेवरेबल आउटकम्स हैं, 2, टोटल है 8, तो 1 अपॉन 4, और इंटरसेक्शन में 1 ही पॉइंट है तो 1 अपॉन 8। तो therefore P of E upon F is equal to P of E intersection F divided by P of F. तो देखो P of E intersection F कितना है, 1 upon 8 whole upon P of F कितना है, 1 अपॉन 4। तो देखो अब 4 ऊपर चला जाएगा, 8 नीचे आ जाएगा, तो 4 अपॉन 8 यानी कि 1 अपॉन 2। तो ये आ गया हमारा आंसर फर्स्ट पार्ट का। वेरी इजी क्वेश्चन, और ये बोर्ड के पेपर में भी आ ही सकता है। और अगर बोर्ड के पेपर में ना भी आया तो तुमको प्रोबेबिलिटीज को इस तरह से समझने का एक बेसिक कंसेप्ट और अच्छे ढंग से समझ में आ रहा है। तो अब मैं चलता हूं सेकंड पार्ट पे। सेकंड पार्ट क्या था, देखो सेकंड पार्ट में at least 2 heads, at most 2 heads.
चलो सेकेंड पार्ट स्टार्ट करते हैं। सेकेंड पार्ट में हमारे पास ई और एफ जो हैं वो हमने डिफाइन कर देने हैं। ई क्या है? एटलीस्ट टू हेड्स, और एफ डिफाइंड है एटमोस्ट टू हेड्स। तो ई को डिफाइन किया मैंने। एटलीस्ट टू हेड्स किस किस में आ रहे हैं देखो, कम से कम दो हेड, इसमें एक भी हेड नहीं है, इसमें एक हेड है, कम से कम दो हेड यहां पे मिल गए हमको। कम से कम दो हेड इसमें है, इसमें है, इसमें है और फिर इसमें भी है। तीन हेड्स हैं तो कम से कम दो हेड्स तो हैं ही। तो ये चारों आउटकम्स यहां पे आ जाएंगे ई में। H H H, T H H, H T H, H H T. और अब F at most two head, ज्यादा से ज्यादा दो हेड, तो ज्यादा से ज्यादा दो हेड में दो हेड वाला तो आ ही गया, जो एक हेड आ रहा है वो भी तो ज्यादा से ज्यादा दो हेड ही है। एट मोस्ट में कम वाले केसेस देखते हैं और जीरो हेड भी ज्यादा से ज्यादा दो हेड वाले केस में ही आएगा। अगर ये बात समझ में नहीं आई तो एक बार एक और एग्जांपल ले लेते हैं। देखो एक एग्जाम है मैथ का, मान लो हंड्रेड मार्क्स का, और उसमें पासिंग मार्क्स हैं थर्टी थ्री, तो इसमें ज्यादा से ज्यादा कितने नंबर आ सकते हैं? हंड्रेड। लेकिन हंड्रेड से कम भी तो सारे के सारे मार्क्स आ सकते हैं, तो वो ज्यादा से ज्यादा हंड्रेड वाले केस हैं सारे के सारे, यानी कि एटमोस्ट में डाउन वाले केसेस भी देखते हैं। और थर्टी थ्री के एटलीस्ट thirty three percent, thirty three marks चाहिए पास होने के लिए, एटलीस्ट थर्टी थ्री पास होने के लिए चाहिए। लेकिन जो इससे ऊपर नंबर वाले हैं थर्टी फोर, थर्टी फाइव, हंड्रेड तक, वो सारे पास ही तो हैं। तो एटलीस्ट में हम ऊपर वाले केसेस देखते हैं और एटमोस्ट में नीचे वाले केसेस। तो हम अब एटमोस्ट टू हेड्स में क्या-क्या लिखेंगे? एटमोस्ट टू हेड्स, तो पहले टू हेड्स वाले केसेस कर लेते हैं। टू हेड्स तो आएंगे ही, एग्जैक्टली टू हेड वाला केस आ गया, दो हेड आ गए। उसके बाद एटमोस्ट टू हेड्स है ना, यानी ज्यादा से ज्यादा दो आए, एक हो तब भी कोई बात नहीं, एक भी हेड ना हो तब भी कोई बात नहीं, एटमोस्ट है, ज्यादा से ज्यादा दो चाहिए, उससे ज्यादा नहीं चाहिए, उससे कम हम मान सकते हैं। तो एक हेड वाले केस आ जाएंगे, T T H, T H T, H T T, और जीरो हेड वाला टी टी टी। तो अब हमारे सामने ये दोनों इवेंट्स डिफाइंड है। तो पी ऑफ ई कितना आ गया? देखो एक दो तीन चार, चार आउटकम्स हैं, four by eight is equal to one by two, comma P of F कितना आ गया? One two three four five six seven, सेवन बाई एट और P of E intersection F कितना आ गया? देखो इंटरसेक्शन में कितने आए देखो, ये टू हेड्स वाला आ गया, तीनों केसेस यहाँ पे भी हैं और यहाँ पे भी हैं। हाँ ई इंटरसेक्शन एफ लिखना मैं भूल गया, सॉरी, यहाँ थोड़ा सा मैं डिफाइन कर देता हूँ कि पी ये ई इंटरसेक्शन एफ क्या आएगा। देखो ये जो तीन हैं वो यहाँ पे आए हुए हैं, ये वाले इधर नहीं है और ये वाले इधर नहीं है, तो यानी दो एग्जैक्टली दो हेड वाले केसेस आ गए। तो ये ई इंटरसेक्शन एफ तुमने एफ के बाद लिख देना है, यहाँ पर, यहाँ पर आएगा ई इंटरसेक्शन एफ और उसके बाद तुमने ये देखना है। तो P of E intersection F कितना हो गया, प्रोबेबिलिटी कितनी हो गई, कितने आउटकम्स हैं, तीन, तो थ्री बाय एट। ये एट कहाँ से आ रहा है, total number of outcome sample space में एट हैं। तो therefore P of E upon F is equal to P of E intersection F divided by P of F is equal to P of E intersection F कितना आता है, सेवन बाई एट, सॉरी मैं गलती कर रहा हूँ, P of E intersection F है three by eight divided by P of F कितना है, सेवन बाई एट, तो एट से eight cancel, three by seven. तो सेकंड केस में भी हमने क्या किया, P of E upon F calculate कर लिया। अब थर्ड केस देखो, at most two tails at least one tail. तो I think ये अब तुम खुद कर सकते हो क्योंकि मैंने ये दोनों केसेस करा दिए हैं, ये तुमने खुद ट्राई करना है स्टूडेंट्स। तो मैं ऐसा करता हूं क्वेश्चन नंबर सेवन की तरफ चलता हूं और पेज भी पलटता हूं। तो स्टूडेंट्स ये है हमारा question number seven, determine P of E upon F if two coins are tossed once. First part में ई डिफाइन किया हुआ है, tail appears on one coin, F define किया हुआ है, वन कॉइन शोज हेड, और इसी तरह सेकंड पार्ट भी है। तो हम Solution स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले random experiment, random experiment, two coins are tossed, ये हमारा रैंडम एक्सपेरिमेंट है। और इसमें टोटल नंबर ऑफ आउटकम्स कितने होंगे, अगर हम वो भी नोट कर लें, सैंपल स्पेस ना भी बनाएँ तब भी हमारा काम चल जाएगा। तो here Number of points in sample space is equal to कितना हो जाएगा, टू इंटू टू फोर, क्योंकि एक दो कॉइन है और एक कॉइन के दो आउटकम है, तो दो कॉइन्स होने की वजह से टू पावर टू हो जाएगा, यानी two into two, four sample space में आउटकम्स आएंगे। अब फर्स्ट पार्ट शुरू करते हैं। ई क्या डिफाइंड है? Tail appears on one coin, और एफ क्या है? सॉरी मैं सेकंड लिखने लग गया। वन कॉइन शोज हेड, ये है हमारा एफ। तो ई के आउटकम्स क्या होंगे डिफाइन करते हैं। Tail appears on one coin, एक कॉइन पे टेल आए, तो एक कॉइन पे टेल आने का क्या मतलब है कि एक पे हेड हो एक पे टेल हो, एक पे टेल हो एक पे हेड हो, सिंपल। उसके बाद F, one coin shows head, एक कॉइन पर हेड आए, तो एक कॉइन पे हेड आने का क्या मतलब है? यही same head tail tail head, क्योंकि एटलीस्ट एट मोस्ट तो कहा ही नहीं है, सेकंड कॉइन पे या फर्स्ट कॉइन पे भी नहीं कहा, तो यही दोनों आएंगे हमारे पास। और इसका मतलब क्या हो गया, इंटरसेक्शन में क्या आ गया, इंटरसेक्शन में दोनों ही, अ, एलिमेंट्स हमें दिखाई दे रहे हैं आते हुए, तो ये आ गया हमारे पास। अब पी ऑफ ई, देखो टू आउटकम्स हैं इसके और टोटल फोर आउटकम्स हैं, तो वन बाय टू। फिर P of F, P of F वही two by four means one by two, और P of E intersection F ये भी टू बाय फोर यानी वन बाय टू, ये आ गया हमारे पास। अब probability of E upon F, यानी ई के होने की प्रोबेबिलिटी अगर एफ हुआ है तो, तो E intersection F divided by P of F, तो one by two upon one by two cancel होके वन। अब वन तो हाईएस्ट प्रोबेबिलिटी होती है, इसका मतलब ये होगा ही, तो हमें साफ पता चल रहा है कि अगर एफ हुआ तो ई तो होगा ही, क्योंकि एफ और E one and the same thing, दोनों सेम ही, अ, इवेंट्स हैं, आउटकम्स तो सेम है। तो अगर एफ होता है तो हम मान सकते हैं कि ई होगा ही, श्योरिटी है, श्योर, अ, अ, एक्सपेरिमेंट इवेंट हो गया ये ई अपॉन एफ, इसकी प्रोबेबिलिटी वन आ गई। तो अब हम करते हैं सेकंड, सेकेंड पार्ट में देखो no tail appears no head appears ऐसे दिया हुआ है। तो हम लिखते हैं ई नो टेल अपीयर्स और एफ है नो हेड अपीयर्स। तो ई में क्या आ जाएगा? नो टेल अपीयर, टेल नहीं आना चाहिए, तो वो एक ही आउटकम है स्टूडेंट्स कि दोनों हेड हो। और F no head appear, head बिल्कुल दिखे ही ना, तो वो एक ही आउटकम है दोनों टेल का। तो इसका मतलब ई इंटरसेक्शन एफ क्या हो गया? फाई, कोई कॉमन एलिमेंट है ही नहीं आपस में। तो अब पी ऑफ ई कितना हो गया? One by four, P of F one by four और P of E intersection F zero, क्योंकि कोई भी आउटकम नहीं आया। तो P of E upon F is equal to P of E intersection F divided by P of F. तो बताओ कितना आएगा? Zero upon one by four means zero. तो इसका मतलब अगर ई होता है तो एफ हो ही नहीं सकता, और अगर एफ होता है तो ई हो ही नहीं सकता। तो याद करो ये किस टाइप के आउटकम्स हो गए? ये स्टूडेंट्स एक्सक्लूसिव हो गए, ये आपस में एक्सक्लूसिव हो गए। एक्सक्लूसिव इवेंट्स कौन से होते हैं? एक्सक्लूसिव इवेंट्स होते हैं कि अगर एक हो तो दूसरा हो ही ना पाए, मतलब ई इंटरसेक्शन एफ जहां पर फाई आए उनको कहते हैं एक्सक्लूसिव इवेंट्स। तो ये एक्सक्लूसिव इवेंट्स का एक बहुत ही अच्छा एग्जाम्पल है कि अगर दो कॉइन्स को टॉस करें तो एक इवेंट डिफाइन करो कोई टेल नहीं दिखना चाहिए, और दूसरा इवेंट डिफाइन करो कोई हेड नहीं दिखना चाहिए। तो ये एक्सक्लूसिव इवेंट्स के एग्जाम्पल हैं। तो ये क्वेश्चन तो हो गया कंप्लीट। अब हम चलें अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। स्टूडेंट्स ये है question number eight. Determine P of E upon F if a die is thrown three times. E है four appears on third toss, F है six and five appears respectively on first two tosses. तो रैंडम एक्सपेरिमेंट क्या है पहले हम वो लिखते हैं। Random experiment, a die is thrown three times. तो डाई तीन बार फेंका जा रहा है स्टूडेंट्स, डाई, डाई को दो बार ही फेंको तो 36 आउटकम्स हो जाते हैं, एक बार में 6 आउटकम्स होते हैं। तो therefore number of points in sample space कितने हो जाएँगे, 6 पावर 3, क्योंकि एक डाइस, एक बार डाइस फेंकने पर 6 आउटकम्स आते हैं, दो बार डाइस फेंकने पर 6 पावर 2 हो जाता है नंबर ऑफ आउटकम्स, और तीन बार डाइस फेंकने से 6 पावर 3 हो जाएगा, जो कि है 216। अब 216 की लिस्ट बनाने की हमें जरूरत नहीं है यहां पर, सिर्फ नंबर ही बहुत है। उसके बाद ई डिफाइन किया गया है, 4 अपीयर्स ऑन थर्ड टॉस, और एफ है 6 and 5 appears respectively on first two tosses. तो ये तो मैंने गिवन लिख लिया, रैंडम एक्सपेरिमेंट लिख लिया। अब मैं ई को डिफाइन करने वाला हूं। E is equal to, देखो 4 appears on third toss, third पे 4 रहे, यानी फर्स्ट टू टॉसेस पे कुछ भी हो सकता है, तो हम 1 1 से स्टार्ट कर देते हैं, फिर 1 2 4, फिर 1 3 4, फिर 1 4 4, फिर 1 5 4, फिर 1 6 4। उसके बाद ये 1 तो फर्स्ट पे आ गया, उसके बाद 2 1 4, और इसी तरह करते करते हम पहुंचेंगे 2 6 4 तक, और इसी तरह करते करते हम पहुंचेंगे, ये वही 36 आउटकम्स हैं स्टूडेंट्स। 1 1 की लाइन, 1 की लाइन, फिर 2 की लाइन, इसी तरह करते करते 6 1 4, और करते करते 6 6 4। तो ये 36 आउटकम्स बनते हैं 4 के साथ, क्योंकि 4 तो फिक्स है, सिर्फ पहले दो चेंज होंगे, तो पहले दो चेंज 36 तरीके से हो सकते हैं, जैसे कि हमने 2 डाइस के बारे में किया हुआ है केस। अब एफ एफ का मतलब है six and five appears respectively on first two tosses, यानी कि सिक्स पहली टॉस पे आए, फाइव दूसरी टॉस पे आए, ये फिक्स हो गया। सिक्स कॉमा फाइव तो फिक्स हो गए। अब तीसरा नंबर बदल सकता है, तो तीसरा नंबर कैसे कैसे बदलेगा? वन से लेकर सिक्स तक, one two three four five six, यही आउटकम्स हो सकते हैं। पहले पे सिक्स, दूसरे पे फाइव और तीसरे पे कोई भी नंबर। अब कोई भी नंबर में सिर्फ छह ही नंबर्स पॉसिबल थे, वो हमने लिख दिया, तो इसके छह आउटकम्स हो गए। और इसमें ई इंटरसेक्शन एफ क्या आएगा, देखो इसमें थर्ड टॉस पे फोर कहां आ रहा है, यहां आ रहा है, बाकी और थर्ड टॉस पे फोर नहीं है, तो वो कहां आएगा, इससे एक पिछला नंबर होगा स्टूडेंट्स, इससे पिछला जो नंबर होगा वो होगा सिक्स फाइव फोर, ये यहां भी पाया जाएगा और ये यहां भी पाया जाएगा, तो सिक्स फाइव फोर, बस यही आउटकम होगा हमारा जो दोनों में दोनों कंडीशंस को फॉलो कर रहा है, पहले दो पे सिक्स है और थर्ड पे फोर है। तो अब हम देखते हैं कि पी ऑफ ई कितना आ गया। ई के कितने आउटकम्स थे, थर्टी सिक्स आउटकम्स थे, तो thirty six upon two hundred sixteen यानी वन अपॉन सिक्स, कैंसिल करोगे वन अपॉन सिक्स आएगा। पी ऑफ एफ ये कितना है, एफ में कितने आउटकम्स थे, six, six upon two hundred sixteen, cancel करोगे वन अपॉन थर्टी सिक्स आएगा। और P of E intersection F ये कितना होगा, इसमें तो एक ही आउटकम आया, तो one upon two hundred sixteen. तो अब देखो जब ये तीनों ही आ गए तो therefore P of E upon F is equal to P of E intersection F divided by P of F is equal to P of E intersection F कितना है, one by two hundred sixteen upon P of F कितना है, वन बाय थर्टी सिक्स। तो अब थर्टी सिक्स ऊपर टू हंड्रेड सिक्सटीन नीचे, तो ये आ गया वन अपॉन सिक्स। तो स्टूडेंट्स मैं इस क्वेश्चन को तो मैंने खत्म कर लिया, एक बड़ी ही इंपॉर्टेंट बात बताना चाहता हूं इस एक्सप्रेशन को लेके, ये जो मैंने बनाया, देखो एक बड़ी, अ, ध्यान देने वाली बात है। देखो मैं एक नंबर लिखता हूं Two by three by five. अब तुम मुझे ये बताओ कि ये मैंने ये चीज लिखी है या ये चीज लिखी है। एक बड़ी इंपॉर्टेंट बात बता रहा हूं, समझना जरा मेरी बात को। इसको मैं कैसे समझूं, मुझे ये बात समझ नहीं आ रही, लेकिन इन दोनों में समझ में आ रही है कि एक्चुअली न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर क्या-क्या होंगे। ये मैं क्यों समझा रहा हूं स्टूडेंट्स के जब तुम एग्जाम दे रहे होते हो, एग्जाम में बैठे होते हो, तो इस टाइप के जब तुम्हें लिखने पड़ते हैं expression P by Q by R, तो अगर तुमने मेन डिवीजन वाली लाइन, जैसे मैंने ये बड़ी बनाई है, ये छोटी बनाई है, यहां पे ये बड़ी बनाई है और ये छोटी बनाई है, अगर तुम ऐसा नहीं करते तो तुम अगर ये लिखना चाहते हो और इस तरह लिखा है तो उसको गलती से एग्जाम में एक्चुअली बहुत दिमाग पे प्रेशर भी होता है, गलती होने के चांसेस तभी तो होते हैं। देखो वही क्वेश्चन जब तुम घर में बैठ के करते हो तो तुमसे वो बिल्कुल करेक्टली हो जाता है, लेकिन वही क्वेश्चन जब एग्जाम में करते हो तो तुम्हारा टाइम ज्यादा लेता है वही क्वेश्चन, और उसमें गलती होने के चांसेस बढ़ जाते हैं क्योंकि तुम्हें डर लगता है कहीं गलत ना हो जाए। तो इतने प्रेशर्स में तुम गलती से अगर तुमने ये लिखना था और लिखा ये है तो उसको गलती से अगले स्टेप में तुम ये भी इंटरप्रेट करके गलती कर सकते हो। तो हमेशा ध्यान रखो न्यूमिरेटर अपॉन डिनोमिनेटर, और अगर numerator P by Q form में है और डिनोमिनेटर मान लो पी बाय क्यू फॉर्म में नहीं है, तो मेन डिवीजन की लाइन बड़ी बनाओ हमेशा ऐसे, या फिर numerator P by Q form में नहीं है और डिनोमिनेटर जो है वो पी बाय क्यू फॉर्म में है तो ऐसे बनाओ ताकि तुम्हें क्लियरली पता चले। अब मैंने ये लिखा है और ये लिखा है, तुम्हें क्लियरली पता है कि सॉल्व होने के बाद न्यूमिरेटर और डिनोमिनेटर क्या बनेंगे, लेकिन इसमें नहीं पता चल रहा। इसमें मैंने जो सोचा है बस वही मैं कर दूंगा चेंज, और अगर इस तरह से लिखा है तो मैं इसको गलती से ये इंटरप्रेट भी कर सकता हूं। तो ये बड़ी ही इंपॉर्टेंट बात है, इसको समझ लो। हमेशा अप्लाई करो अपनी लाइफ में, जब भी लिखो प्रैक्टिस करो तब भी अप्लाई करो, तभी हाथ जो है वो टिकेगा तुम्हारा और एग्जाम में भी तुम इसको ढंग से लिख पाओगे, ऐसे या ऐसे जो भी केस हो। अब देखो दोनों का आंसर तो डिफरेंट है। इसका आंसर क्या है? इसका आंसर है two by three into five यानी टू बाय फिफ्टीन। और इसका आंसर क्या है? इसका आंसर फाइव ऊपर चला जाएगा तो फाइव इंटू टू ये है टेन बाय थ्री। देखो टू बाय फिफ्टीन और टेन बाय थ्री दोनों अलग अलग नंबर हैं और मैं दोनों ही नंबर इससे बना पा रहा हूं।
क्योंकि मैंने इसमें मेन डिवीजन की लाइन को लंबा नहीं दिखाया। तो इस बात पे मैं ध्यान दिलाना चाहता था तुम्हारा कि मेन डिवीजन वाली line whole numerator divided by whole denominator जहां आता है वहां पे डिवीजन की लाइन को लंबा बनाओ हमेशा ऐसे, ताकि तुम्हें क्लियर रहे। तो I think ये क्वेश्चन हमने कर लिया है सॉल्व, क्वेश्चन नंबर एट हो गया सॉल्व। और जहां तक बात अब है, अ, अगले कुछ क्वेश्चंस की, तो देखो मैं चाहता हूं कि मैं वो क्वेश्चन वीडियोस में कराऊं जो या तो एग्जाम में आने, बोर्ड एग्जाम में, या फिर वो कुछ बेसिक कंसेप्ट को समझने में हेल्पफुल हों। और मुझे नहीं लगता कि जो इससे अगले क्वेश्चन हैं इस एक्सरसाइज के वो एग्जाम में आएंगे, नहीं लगता मुझे बिल्कुल भी एग्जाम में नहीं आने वाले इससे अगले क्वेश्चन। और बेसिक कंसेप्ट को समझने में भी इससे ज्यादा हेल्प नहीं मिलेगी जो कि हम P of E upon F का सीख चुके हैं। तो इसके बाद वाले क्वेश्चंस तुम भी प्रैक्टिस करते वक्त छोड़ सकते हो। ये पहले आठ क्वेश्चन ही हैं जो ज्यादा इंपॉर्टेंट हैं। उसके बाद कोई भी ऐसा क्वेश्चन मुझे नहीं दिखाई देता पूरी एक्सरसाइज टेन थर्टीन पॉइंट वन में जो कि एग्जाम के लिए तुम्हारी तैयारी करे। और मैं कोई भी ऐसा वीडियो में क्वेश्चन नहीं लाना चाहता जो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट हो ही ना, ताकि तुम्हारा टाइम कम से कम लगे हमारे इस वीडियोस को देखते वक्त। तो स्टूडेंट्स ये वीडियो मैं यहीं पे खत्म कर रहा हूं। एक रिक्वेस्ट करूंगा कि कमेंट सेक्शन में जाके इस वीडियो को वन टू फाइव के स्केल पर रेटिंग जरूर देना, ताकि मुझे पता लग सके मैं कहां तक तुम्हें हेल्प करने में कामयाब रहा हूं। और अगर पसंद आए वीडियो तो लाइक और शेयर जरूर कर देना, क्योंकि शेयर करूंगा, शेयर किस लिए करना है, Quality Education Sabka Adhikar, ये हमारा मोटो है, ये याद रखो। और अगर तुम ट्यूशन छोड़ना चाहते हो, ट्यूशन में तुम्हारा टाइम और तुम्हारे पेरेंट्स का मेहनत का कमाया पैसा, ये दोनों ही चले जाते हैं। और इससे अगर बचना है तो तुम मेरे चैनल को सिर्फ सब्सक्राइब करो, फ्री ऑफ कॉस्ट है, सब्सक्राइब करो और प्लेलिस्ट को फॉलो करो। प्लेलिस्ट में तुमको चैप्टर वाइज सभी वीडियोस की प्लेलिस्ट मिल जाएंगी, जिससे कि बहुत इजीली तुम ये सारा सिलेबस फॉलो कर सकोगे, ताकि बोर्ड एग्जाम में ज्यादा से ज्यादा नंबर ला सको। तो स्टूडेंट्स ये वीडियो यहीं तक, अगली एक्सरसाइज हम अगले वीडियो में शुरू करेंगे। बेस्ट ऑफ लक, इसकी प्रैक्टिस करो। Thank you for watching.